असलाम अलेकूम असलाम अलेकूम नीकल साइन चैनल में आप लोगों का स्वागत है तो कैसे हैं आप लोग आई होप सब खेरियत से होंगे तो आज हम चापली कवाब की रेच्पी लेकर आए जो बहुत ही मज़ेदार होती है तो चलिए फिर देखते हैं हम लोग कैसे बनाते कवाब बनाने के लिए मैंने यहां पे 200 ग्राम मतन लिए इसे हम मिक्सर ग्रेंडर में ग्रेंड कर लिए हैं और एक मीडियम साइज के प्याज इसे हम चौप कर लिए हाफ कब बेशन इसे हम रोस्ट कर लिए हैं और थोड़ से हरी धन्या और मसालों में वन टेबल और 1 tablespoon कूटा हुआ काली मिर्च और एक लाल मिर्च कूटा हुआ एक हरी मिर्च इसे हम बारिक बारिक चॉप कर दिये और 1 tablespoon गरम मसाला पाउडर टेस्ट के अफाडिंग नमक और 1 tablespoon सर्सो का ओल तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लाहिरामनिरहीम और अब हम सभी चीज अजिथा लेशन पीस्ट अरॉजक लेशन पीस्ट अजिर reference गरम मसाला बेशन, धन्या, और सरसो का ओयल, एक टेवर स्टीन, और अब हम इसे मिक्स कर लेते हैं, बेशन के जगह पे आप कॉन फ्लार का भी यूज़ कर सकते हैं, और मिर्च को आप अपने कॉर्डिं कर सकते हैं, कम ज्यादा, प्रेस्ट, यह मिक्स हो गया है, और अब हम इसे कवाब का सेब दे देते हैं, तो पहले हम हाथों में थोड़ा सा ओयल लगा लेंगे, और अब हम इसे कवाब का सेब दे देंगे, तो यह देखिए, हम इसे कवाब का सेब दे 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 दे, इसी तरीके से हम सभी को सेब दे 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 और अब हम इसे फ्राइ कर लेंगे, तो फ्राइ करने के लिए मैंने यहाँ पे पेन में ओयल को डाल दिया और अब हम इसे गर्म कर लेंगे, ओयल गर्म हो गया है और अब हम फ्राइ करने के लिए कवाब को डाल देते हैं, कवाब को डाल देते हैं, आप इसमें कूटावा ही मसाला यूज़ करें इसे फ्लेवर अच्छा आता है और खाने में टेस्ट भी बहुत बहिया लगता है यह देखिए एक साइड हो गया है और अब हम इसे प्लट कर दूसरे साइड भी पका लेंगे लो टू मीडियम फ्लेम में ही इसे पकाए वारना यह अंदर से कच्चा ही रह जाएगा तो यह प्राई हो गया है और अब हम इसे निकाल लेते हैं इसमें कलर भी अच्छा आ गया है देखिए तो यह देखिए हमारा चापले कवाब रेडी हो गया अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीस प्लीस लाइक करें अच्छी अच्छी कमेंट्स करें फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर के साथ सेयर करें अगर हमारे चैनल पे न्यू आया है तो प्लीस प्लीस हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें जो टोटली फ्री इसके कोई पैसे नहीं लगते हैं तो चलिए फिर नेक्स वीडियो मिलते हैं अल्लाहाफीज